दुनिया उत्सुकता के साथ 22 जनवरी के अईतिहासिक छण का इंतजार कर रही है ऐसे में अयोध्या वासियों में ये उत्सा ये उमंग बहुत स्वाभाविक है भारत की मिट्टी के कानकान और भारत के जन जन का मैं पुजारी हूँ और मैं भी आपकी तरह उत्नाही उत्सुक हूँ हम सभी का ये उत्सा ये उमंग थोड़ी देर पहले अयोध्या की सडकों पर भी पूरी तरह नजर आ रहा था ऐसा लगता था कि पूरी अयोध्या नगरी ही सडक पर उतर आई हो इस प्यार इस आशिरवात के लिए मैं आप सभी का रगेश सा आभार व्यक्त करता हूँ मेरे साथ बोलिये शियावर राम चंद्र की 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 शियावर राम चंद मंत्री मंडल में मेरे सहयोगी, जोतिराधित्य जी, अश्वीदी वैश्णव जी, विके सीनी जी, उत्तर प्रदेश के डेप्यूटी सीम, केश्व प्रसाद मोर्य जी, ब्रिजेश पाठक जी, यूपी सरकार के अन्य मंत्रिगाण, सभी साउसद और विदाईगाण, और विशाल संख्या में आए मेरे परिवार जनों। देश के इतिहास में 30 दिसंबर की ये तारीक बहुत ही इतिहासिक रही है। आज के ही दिन, 1943 में, नेताजी सुभाद संद्र बोज ने, अंडमान में जंडा फैरा कर भारत की आजादी का जैगोश किया था। आजादी के अंदोलन से जुड़े, ऐसे पावन दिवस पर, आज हम आजादी के अमरत काल के संकल्प को आगे बढ़ा रहे हैं। आज विख्षिद भारत के निर्मान को गती देने के अभियान को अयोध्यान नगरी से नई उर्जा मिल रही है। आज यहाँ 15,000 करोड रुपय से अधिक के विकास कारियों का सिलान्यास और लोकारपन हुआ है। इंफ्रास्ट्रक्टर से जुड़े ये काम आधुनिक अयोध्या को देश के नक्से पर फिर से गवरव के साथ स्थापित करेंगे। कोरोणा जैसी वैस्विक महामारी के बीच ये कारिया अयोध्यावासियों के अथक परिश्रम का परणाम है। मैं सभी अयोध्यावासियों को इन परियोजनाओं के लिए अनेक अनेक बधाई देता हूँ। मेरे परिवार जैनों दुनिया में कोई भी देश हो अगर उसे विकास की नई उचाई पर पहुंचना है। तो उसे अपनी विरासत को समालना ही होगा। हमारी विरासत हमें प्रेरा देती हैं। हमें सही मार्ग दिखाती हैं। इसलिए आज का भारत पुरातन और नूतन दोनों को आत्मसाथ करते हुए आगे बढ़ रहा है। एक समय था जब यही आयोध्या में राम लला टेंट में विराजमान थे। आज पक्का घर सिरफ राम लला कोई नहीं बलकि पक्का घर देश के चार करोड गरीबों को भी मिला है। आज भारत अपने तिर्थों को भी समार रहा है। तो वहीं डिजिटल टेक्लोलोजी की दुनिया में भी हमारा देश चाया हुआ है। आज भारत काशी विश्वनात धाम के पनदिर्मार के साथ ही देश में तीस हजार से जादा पंचय भवन भी बनवा रहा है। आज देश में सिपकेदार धाम का पनुरदारी नहीं हुआ है। बलकि 315 से जादा नए मेडिकल कॉलेग भी बने हैं। आज देश में महाकाल महालोग का निर्मारी नहीं हुआ है। बलकि हर गर्जल पहुचाने के लिए पानी की दो लाग से जादा तंकियां भी बनवाई है। हम चान, सूरत और समुद्र की गहरायों के भी नाप रहें। तो अपनी पवरानित मुर्तियों को भी रिकॉर्ड संख्या में भारत वापिस ला रहे हैं। आज के भारत का मिजाट यहां आयोध्या में स्पष्ट दिखता है। आज यहां प्रगति का उत्सव है। तो कुछ दिन बाद यहां परंपरा का उत्सव भी होगा। आज यहां विकास की भव्यता दिख रही है। तो कुछ दिनों बाद यहां विरासत की भव्यता और दिव्यता दिखने वाली है। यही तो भारत है। विकास और विरासत की यही साजाता कर भारत को 21 सदी में सबसे आगे ले जाएगी। मेरे परिवार जरों प्राचिन कान में अयोध्या नगरी कैसी थी। इसका वर्ण खोद महर्शी वालमी की जिने विस्तार से किया है। उन्होंने लिखा है कोसलो नाम मुदितह स्भीतो जनपदो महान निविष्ट सर्यूतिवे प्रभूत धन धान्यवान। अर्थात वालमी जिज बताते हैं कि महान अयोध्यापुरी धन धान्य से परिपूर्ण थी, सम्रुद्धी के सिखर पर थी और आनन्य से भरी हुई थी। यानि अयोध्या में विज्ञान और बैराग्यतो थाई, उसका बैभव भी शिखर पर था। अयोध्यान नगरी की उसी पुरातन पहचान को हमें आधुनिक तांग से जोड़कर वापिस लाना है। साथियों, आने वाले समय में अयोध्यान नगरी अवद छेत्र ही नहीं, बलकि पूरे यूपी के विकास को ये हमारी अयोध्या दिशा देने वाली है। अयोध्या में स्री राम का भव मंदिर बनने के बाद यहां आने वाले लोगों की संख्या में बहुत बड़ी वृद्धी होगी। इसे ध्यान में रखते हुए हमारी सरकार अयोध्या में हजारो करोड रुप्यों के विकास कारिय करा रही है। अयोध्या को स्मार्ट बना रही है। आज अयोध्या में सडकों का चौड़ी करन हो रहा है। नए पुटपात बन रहे हैं। आज अयोध्या में नए फ्लाइवर बन रहे हैं। नए पूल बन रहे हैं। अयोध्या को आज़ पास के जीलों से जोडने के लिए भी यातायात के साधनों को सुधारा जा रहा है साथियों आज मुझे अयोध्या धाम एरपोर्ट और अयोध्या धाम रेल्वे स्टेशन का लोकारपन करने का सवभागे मिला है मुझे खुशी है कि अयोध्या एरपोर्ट का नाम महर्शी वाल्मिकी के नाम पर रखा गया है महर्शी वाल्मिकी ने हमें रामायन के माध्यम से प्रभू स्री राम के कृतित्व से परिचित करवाया महर्शी वाल्मिकी लिए प्रभू स्री राम ने कहा था तुम त्रिकाल दर्शी मुनिनाथा तुम त्रिकाल दर्शी मुनिनाथा विश्व बजर जिमी तुम्रे हाथा अर्था ये मुनिनाथ आप त्रिकाल दर्शी है संपुन अभिश्व आपके लिए हथेली पर रखे हुए बेर के समान है ऐसे त्रिकाल दर्शी महर्ची वालमिकी जी के नाम पर अयोध्या धाम एरपोर्ट का नाम इस एरपोर्ट में आने वाले हर्यात्री को धन्य करेगा महर्ची वालमिकी द्वारा रचीत रामायान वो ज्यान मार्ग है जो हमें प्रभोश्री राम से जोडती है आदुनिक भारत में महर्ची वालमिकी इंटरनेशनल एरपोर्ट अयोध्या राम हमें दिव्य भग्य नव्य राम मंदिर से जोडेगा जो ये नया एरपोर्ट बना है उसकी चमता हर साल दस लाग आत्रियों को सेवा करने की चमता है जब इस एरपोर्ट के दूसरे तरफ का काम भी पुरा हो जाएगा तो महर्ची वालमिकी इंटरनेशनल एरपोर्ट पर हर साल साथ लाग आत्री आजा सकेंगे अभी अयोध्याधाम रेलवे स्टेशन पर हर रोच 10-15 लोगों को उनकी सेवा करने की चमता है स्टेशन का पूरा विकाद होने के बाद अयोध्याधाम रेलवे स्टेशन पर हर रोच साथ हजार लोग आजा सकेंगे साथियों एरपोर्ट रेलवे स्टेशनों के हलावा आज यहाँ अनेक पथों का मारगों का भी लोकारपण हुआ है रामपत, बक्तीपत, धर्मपत और स्री राम जन्म भूमीपत से आवाजाई और सुगम होगी अयोध्यामें आज ही कार पार्किंग स्थलो का लोकारपण किया गया है नए मेडिकल कॉलेज से हाँ आरोग्य की सुभिदाओं को और विस्तार मिलेगा सर्यू जी की निर्मलता बनी रहे इसके लिए भी डबल इंजिन सरकार पूरी तना समर्पी था है सर्यू जी में गिरने वाले दुसीत पानी को रोकने के लिए भी काम शुरू हुआ है राम की पैड़ी को एक नया स्वरूप दिया गया है सर्यू के किनारे नए नए घाटों का विकास हो रहा है यहां के सभी प्राचिन कुंडों का पुनरुदार भी किया जा रहा है लता मंगिस कर चोग हो या राम कतास्तल ये अयोध्या की पहचान बढ़ा रहे है अयोध्या में बनने जा रही नई टाउन सिप यहां के लोगों का जीवन और आसान बनाएगी विकास के इंकारियों से अयोध्या में रोजगार और स्वरोजगार के नए आउसर भी बनेंगे इससे यहां के टेक्सी वाले, रिक्साँ वाले, होटल वाले, धाबे वाले, प्रसाद वाले, फूल बेचने वाले, पूजा का सामगरी बेचने वाले, हमारे छोटे मोटे दुकानदार भाई, सभी की आए बढ़ेगी मेरे परिवार जनों, आज यहां आदुनिक रेलिवे के निर्मार की तरफ एक और बड़ा कदम देश ने उठाया है बंदे भारत और नमो भारत के बार आज एक और आदुनिक ट्रेन देश को मिली है इस नई ट्रेन सिरीज का नाम अमरिद भारत ट्रेन रखा गया है बंदे भारत, नमो भारत और अमरुद भारत ट्रेनों की ये त्री शक्ती भारतियर रेलिवे का काया कल्प करने जा रही है इससे बड़ी खुशी के बाद क्या हो सकती है कि पहली अमरुद भारत ट्रेन आयोद्या से गुजर रही है दिल्ली दरबंगा अमरुद भारत एक्सप्रेस ट्रेन दिल्ली यूपी बिहार के लोगों की यात्रा को आधुनिक बनाएगी इससे बिहार के लोगों के लिए बग्व राम मंदिर में विराजने जा रहे है राम लदा के दर्सन को और सुगम बनाएगी ये आधुनिक अमरुद भारत एक्सप्रेस ट्रेन विशेज रुपते हमारे गरीब परिवार हमारे स्रमिक साथ्यों को बहुत मदद करेगी स्री राम चरित मानस में गोश्वामित तुल्शिदाज जी ने कहा है परहित सरिस्त धरम नहीं भाई पर पीडा सम नहीं अदमाई अर्थात दूसरों की सेवा करने से बड़ा और कोई धर्मा कोई और करतव्य नहीं है आधुनिक अमरुद भारत एक्सप्रेन गरीब की सेवा इसी भावना से ही शुरू की गई है जो लोग अपने काम के कारण अक्सर लंबी दूरी का सफर करते हैं जिनकी उतनी आमदली नहीं है वे भी आधुनिक सुविधाओं और आराम दायक सफर के हगदार है गरीब के जीवन की भी गरीमा है इसी दे के साथ इन ट्रेनों को डिजाइन किया गया है आज ही पस्चिम मंगाल और करनाटका के साथ्यों को भी उनके राजी की पहली अमरिद भारत एक्सप्रेस ट्रेन मिली है मैं इन राज्यों को भी अमरिद भारत ट्रेनों की बधाई दिऊंगा मेरे परिवार जनों विकास और विरासत को जोडने में बंदे भारत एक्सप्रेस बहुत बड़ी भूमिका निभा रही है देश की पहली बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन काशी के लिए चली थी आज देश के 34 रूट पर बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेने चल रही है काशी, वैष्णो देवी के लिए कट्रा, उज्जेन, पुष्कर, तिरुपती, शिरडी, अम्रिसर, मदुरई, आस्था के ऐसे हर बड़े केंद्रों को बंदे भारत जोड रही है इसी कड़ी में आज अयोध्या को भी बंदे भारत ट्रेन का उपहार मिला है आज अयोध्या धाम जंक्षन आनंद विहार बंदे भारत शुरू की गई है इसके अलावा आज कट्रा से दिल्ली, अम्रिसर से दिल्ली, कोईम्टूर बैंगलूरू, मैंगलूरू मढगाउं, जालना मुंबई इन शैरों के बीज भी बंदे भारत की नई सेवाएं शुरू ही है बंदे भारत में गती भी है, बंदे मारत में आदुनिक्ता भी है और बंदे भारत में आत्मनिर्भर भारत का गर्ब भी है बहुत ही कम समय में बंदे भारत से डेड़ करोड से अधिक यात्री सफर कर चुके हैं विशेश तोर पर युवापीडी को ये ट्रेन बहुत पसंद आ रही है साथियों हमारे देश में प्राचिन काल से ही तिर्थी यात्राओं का अपना महत्वर रहा है अपना गवरवशाली इतिहात रहा है बद्री विशाल से सेतुबंद रामेश्वरम की यात्रा गंगोत्री से गंगा सागर की यात्रा द्वार का दिश से जगनात पुरी की यात्रा, द्वादर्स जोतिली की यात्रा, चार धामों की यात्रा, कैलास मानसरोबर यात्रा, कावड यात्रा, शक्ति पीठों की यात्रा, पंडरपुर यात्रा आज भी भारत के कौने कौने में कोई न कोई यात्रा निकलती रहती है लोग आस्था के साथ उनसे जुडते रहते हैं तमिलनाडु में भी कई यात्राएं प्रसिद्ध हैं सिवस्थल पाद यात्री रही मुरुगनंको कावडी यात्री रही वैश्णाव तिरुपपदी यात्री रही अस्मन तिरुत्तल यात्री रही केरला में सबरिमाला यात्रा हो आंद्र तेलंगना में मेदाराम में समक्का और सरक्का की यात्रा हो नागोबा यात्रा इनमें ल बहुत कम लोगों को पता होगा की केरला में बगवान राम और उनके भाईयों भरत लक्षमर और सत्ट्रुज़ के धाम की भी यात्रा होती है, यह यात्रा नालंबं यात्रा के नाम से जानी जाती है, इसके अलावा देश में कितनी ही परिक्रमाय भी जारी रही है गोवर्दन परिक्रमा पंचकोशी परिक्रमा चोराशी कोशी परिक्रमा ऐसी आत्राओं और परिक्रमाओं से हर बक्त का इस्वर के प्रती जुड़ाओं और मजबूत होता है बहुत दर्में भगवान बुद्ध से जुड़े स्थनों गया लुंबिनी कपिल वस्तू सारनाद कुशिनगर की यात्राएं होती हैं राजगीर बिहार में बुद्ध यनुयाईयों की परिक्रमा होती हैं जैन धर्मे में पावागर, समेच सिकरजी, पालितना, कैलाज की यात्रा हो सीखों के लिए पंच तक्त यात्रा और गुरुदाम यात्रा हो अरुनाचल प्रदेश में नौर्दिस्टे पर्षुराम कुण की विशाल यात्रा हो इन में साविल होने के लिए सद्धालुपुरी आस्ता के साथ जूडते हैं देश बन में सद्धियों से हो रही इन यात्राओं के लिए वैसा ही समुचित इंतजाम भी किये जाते हैं अब अयोध्या में हो रहे यह निर्मान कारिय यहां आने वाले हर रामवक्त के लिए अयोध्या धाम की यात्रा को बगवान के दर्षन को और आसान बनाएंगे साथ यह एतिहासिक छाण बहुत भाग्य से हम सभी के जीवन में आया है हमें देश के लिए नवसंकल्प लेना है खुद को नई उर्जा से भरना है इसके लिए 22 जनवरी को आप सभी अपने घरों में मैस्पुरे देश के मैं 140 करोर देश वासियों को अयोध्या की इस पवित्र भूमी से प्रार्थना कर रहा हूं अयोध्या की प्रभुराम की नगरी से प्रार्थना कर रहा हूं मैं 140 करोर देश वासियों को हाथ जोड करके प्रार्थना कर रहा हूं कि आप 22 जनवरी को जब अविध्या में प्रभुराम बिराजमान हो अपने घरों में भी स्री राम जोती जलाएं दिपावली मनाएं 22 जनवरी की शाम पूरे हिंदुस्तान में जगमग जगमग होनी चाहिए लेकिन साथ ही मेरे सभी देश वासियों से एक करबद प्रात्रा और भी है हर किसी की इच्छा है कि 22 जनवरी को होने वाले आयोजन का साथ्षी बनने के लिए वो स्वयम आयोध्या आए लेकिन आप भी जानते हैं कि हर किसी का आना संबव नहीं है आयोध्या में सबका पहुंतना बहुत मुश्किल है और इसलिए सभी राम भक्तों को देश भर के राम भक्तों को उत्तर प्रदेश के विशेश करके राम भक्तों को मेरा हाथ जोड़ करके प्रणाम के साथ प्रार्थना है मेरा आग्रह है कि 22 जनवरी को एक बार वीधी पुरवक कारकम हो जाने के बाद तेश तारी के बाद अपनी सुवीता के अनुसार वो अयोध्या आए अयोध्याने का मन 22 तारी को न बनाए प्रभु राम जी को तकलीव हो ऐसा हम भक्त कभी कर नहीं सकते हैं प्रभु राम जी पधार रहे तो हम भी कुछ दिन इंतजार करें साड़े 500 साल इंतजार किया है कुछ दिन और इंतजार किये और इसलिए सुरक्षा की लिहाद से व्यवस्ता के लिहाद से मेरी आप सबसे बार बार प्रार्थना है कि कृपा करके क्योंकि आप प्रभु राम के दर्शान है यो द्याका नव्य भव्य दिव्य मंदिर आने वाली सदियों तक दर्शन के लिए उपलब्द है आप जन्रवरी में आए फरवरी में आए मार्च में आए एक साल के बाद आए दो साल के बाद आए मंदिर है और इसलिए 22 जन्रवरी को यहां पहुंचने के लिए बिड़भार करने से आप बचिये ताकि यहां जो व्यवस्ता है मंदिर के जो व्यवस्तापक लोग हैं मंदिर का जो ट्रस्ट है हमें इतना पवित्र काम उन्होंने किया है इतनी मेहनत करके किया है पिछले तीन चार साल से दिन रात काम किया है उनको हमारी तरफ से कोई तकलिब नहीं होनी चाहिए और इसलिए मैं बार बार आगर करता हूं कि 22 को यहां पहुंचने का प्रयास हम न करे कुछी लोगों को निमंत्रन गया है वे लोग आएंगे और 23 के बाद सारे देश वास्यों के लिए आना बड़ा सरल हो जाएगा साथियों आज मेरा एक आगर मेरे अयोध्या के भाई बेहनों से आपको देश और दुनिया के अंगिनत अतिज्यों के लिए तैयार होना है अब देश दुनिया के लोग लगातार हर रोच अयोध्या आते रहेंगे लाखों की तादाद में लोग आने वाजे हैं अपनी अपनी सुमिदा से आएंगे को एक साल में आएगा दो साल में आएगा दस साल में आएगा लेकि लाखों लोग आएंगे और ये सिल्सिला अब अनंतकाल तक चलेगा अनंतकाल तक चलेगा इसलिए अयोध्यावासियों को आपको भी एक संकल्प लेना है और ये संकल्प है अयोध्यान नगर को भारत का सबसे स्वच्छ शहर बनाने का ये स्वच्छ अयोध्या ये अयोध्यावासियों की जिम्मेदारी है और इसके लिए हमें मिलकर हर कदम उठाना है मैं आज देश के सभी तिर्टक्षेत्रों और मंदिरों से अपना आग्रद हो रहाऊंगा देश भर के लोगा से मेरी प्रातना है वद्यराम मंदिर के दिनबार के निमित्त एक सब्ता पहले 14 जनवरी मकर संकरांती के दिन से पूरे देश के छोटे मोटे सब तिर्टस्तलों पर स्वच्छता का एक बहुत बड़ा भ्यान चलाया जाना चाहिए हर मंदिर हिंदुत्तान के हर कोने में हमें उसकी सफाई का भ्यान मकर संकरांती 14 जनवरी से 22 जनवरी तक हमें चलाना चाहिए प्रभु राम पुरे देश के है और प्रभु राम जी जब आ रहे है तो हमारा एक भी मंदिर हमारा एक भी तिर्टक्षेत्र उसक्या और उसके परिशर के इलाके का अस्वच्छ नहीं होना चाहिए गंदगी नहीं हो चाहिए साथियों अपसे कुछ देर पहले मुझे एयोध्यान नंगरी में ही एक और सवभाग्य प्राप्त हुआ है आज मुझे खुसी है यह बताते हुए कि उजवला गैस कनेक्शन की दस करोड़ भी लाबारती बहन के गर मुझे जांकर के चाई पिने का मोका विला जब एक मैं दोजार सोला को हमने यूपी के बलिया से उजवला योजना शुरू की थी तो कोई कलपना भी नहीं कर सकता था ये योजना सफलता की इस उंचाई पर पहुँचेगी इस योजना ने करोरों परिवारों का करोरों माता और बहनों का जीवन हमेशा के लिए बदल दिया है उन्हें लकडी के दुए से मुक्ति दिलाई है साथियों हमारे देश में गैस कनेक्शन देने का काम साथ सत्तर साल पहले शुरू किया गया था साथ और छे साथ दसक पहले लेकिन 2014 तक हालत ये थी कि 50-55 साल में सिरफ 14 करोड गैस कनेक्शन ही दिये जा चुके थे यानि 5 दसक में 14 करोड जबकि हमारी सरकार ने एक दसक में 18 करोड नए गैस कनेक्शन दिये हैं और इस 18 करोड में 10 करोड गैस कनेक्शन मुक्त में दिये गए हैं उजवला योजना के तहट दिये गए हैं जब गरीब की सेवा की भावना हो जब नियत नेक हो तो इसी तरह से काम होता है इसी तरह के नतीजे मिलते हैं आज कल कुछ लोग मुझसे पूछते हैं कि मोदी की गारंटी में इतनी ताकत क्यों है इसलिए है क्योंकि मोदी जो कहता है वो करकेने के लिए जीवन खपा देता है मोदी की गारंटी पराज देश को इसलिए भरोसा है क्योंकि मोदी जो गरंटी देता है उसे पूरा करने के लिए दिन रात एक कर देता है यह अयोध्या नगरी भी तो इसकी साक्षी है और मैं आज अयोध्या के लोगों को फिर से विस्वाद दूँगा कि इस पवित्र धाम के विकास में हम कोई कोड कसर बाकी नहीं शोड़ाएं पूरी दुनिया उत्सुकता के साथ बाइस जनवरी के अईतिहासिक छण का इंतजार कर रही है ऐसे में अयोध्या वाशियों में ये उत्सा ये उमंग बहुत स्वाभाविक है भारत की मिट्टी के कानकान और भारत के जन जन का मैं पुजारी हूँ और मैं भी आपकी तरह उत्तना ही हूँ